Hello friends, welcome to crazy GK trick weekly current affair session में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे 2 से लेके 8 जनवरी 2022 के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम रिवाइज करेंगे। ये जो Current Affairs है फ्रेंड्स, भारत के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। यदि आपको उसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप हमारी टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो पूरे सेशन को बहुत ध्यान से सुनिएगा, लास्ट में मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाला हूं। देखिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा। 2021 का हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है, इनका क्या नाम है? तो देखिए फ्रेंड्स, इनका नाम है दया प्रकाश सिन्हा। दया प्रकाश सिन्हा किस क्षेत्र में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? तो हिंदी के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। इनके नाटक का क्या नाम था? सम्राट अशोक। तो इसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। दोस्तों, हाल ही में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। पद्मश्री पुरस्कार भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, सबसे बड़ा भारत रत्न है। पद्मश्री पुरस्कार की शुरुआत कब हुई फ्रेंड्स? उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। देखिए, इस बार कितनी भाषाओं में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है? तो 20 भारतीय भाषाओं में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। देखिए, गुजराती, मैथिली, मणिपुरी और उर्दू भाषा में अभी ये पुरस्कार नहीं दिया है, इनकी विजेताओं की घोषणा नहीं हुई है। साहित्य अकादमी पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिया जाता है फ्रेंड्स? तो 24 भाषाओं में दिया जाता है। वैसे हमारे आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं हैं, लेकिन दो और भाषा है जैसे अंग्रेजी और राजस्थानी, तो इन क्षेत्र में भी अब पुरस्कार दिए जाने लगा है। तो इसलिए टोटल 24 भाषा में यह पुरस्कार दिया जाता है। दोस्तों, साहित्य अकादमी पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में हुई थी और पहली बार यह पुरस्कार कब दिए गए? 1955 में। आइए फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूं साहित्य अकादमी 2021 के विजेताओं के नाम के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे अनुराधा शर्मा पुजारी, तो असमिया भाषा के लिए इनको साहित्य अकादमी मिला है। नमिता गोखले को अंग्रेजी भाषा के लिए, दया प्रकाश सिन्हा मैंने आपको बताया हिंदी भाषा के लिए, संजीव वीरेंकर को कोंकणी भाषा के लिए, किरण गुरव को मराठी, अंबाई को तमिल और बिंदेश्वरी प्रसाद मिश्र को विनय को संस्कृत भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। Second important weekly current affair आपके सामने रहा। हाल ही में साल 2021 में विश्व में सबसे अधिक बार डाउनलोड किए जाने वाला कौन सा ऐप है? तो देखिए, इस ऐप का नाम है टिकटॉक। तो देखिए, टिकटॉक ने गूगल को भी पीछे छोड़ दिया है इस मामले में।
टिकटॉक 2021 में मोस्ट पॉपुलर वेबसाइट बन गई है और यह रिपोर्ट हमें किससे मिली है? क्लाउडफ्लेयर ने यह रिपोर्ट जारी की है। क्लाउडफ्लेयर एक आईटी सिक्योरिटी कंपनी है। थर्ड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा फ्रेंड्स, किस राज्य में आसपा को अगले छह महीने तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो देखिए आसपा को छह महीने तक के लिए नागालैंड में बढ़ाया गया है। देखिए फ्रेंड्स, ये आसपा क्या है? तो आसपा को हम कहते हैं सशस्त्र बल विशेष अधिकार कानून, armed force special protection act, जो आर्मी को स्पेशल पावर्स देता है। दोस्तों हाल ही में हुआ क्या था, एक घटनाक्रम हुई थी 4 दिसंबर को उग्रवाद विरोध अभियान के दौरान गलती से हमारी आर्मी के द्वारा 13 आम नागरिकों की मौत हो गई थी। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, दक्षिण अफ्रीका के किस खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो इनका क्या नाम है? इनका नाम है क्विंटन डिकॉक। तो क्विंटन डिकॉक ने अचानक टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिया है, लेकिन फ्रेंड्स ये वनडे और टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलते रहेंगे। इनका डेब्यू 2014 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हुआ था। डिकॉक ने साउथ अफ्रीका के लिए टोटल 54 टेस्ट मैच खेले हैं, जिसमें इन्होंने 3300 रन बनाए हैं। देखिए friends, next important current affair आपके सामने रहा, हाल ही में शिक्षा मंत्रालय के द्वारा किस अभियान की शुरुआत की गई है? तो देखिए इस अभियान का क्या नाम है आपसे पूछा जा सकता है। तो इस अभियान का नाम है पढ़े भारत। देखिए शिक्षा मंत्रालय ने 1 जनवरी 2022 को पढ़े भारत अभियान की शुरुआत की है। भारत के वर्तमान शिक्षा मंत्री का क्या नाम है? इनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान, याद रखिएगा। देखिए इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है भारत में साक्षरता की दर को बढ़ाना और साक्षरता के प्रति लोगों को अवेयर करना। बाल वाटिका में जो 8वीं कक्षा में पढ़ रहे बच्चे हैं वो भी इस अभियान का हिस्सा होंगे। अगले इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश ने अंडर 19 एशिया कप 2021 का खिताब जीत लिया है? तो देखिए किसने जीता है? भारत ने जीता है। किसको हरा के जीता है? तो भारत ने श्रीलंका को 9 विकेट से हराकर अंडर 19 एशिया कप जीत लिया है। देखिए भारत के पास एक अपना स्पेशल रिकॉर्ड है, भारत ने 8 बार इस खिताब को जीता है। केवल एक बार 2017 में अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को हराया था। सेवेंथ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, हाल ही में किसे निरस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में भारत का नया स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है? इनका क्या नाम है? देखिए इनका नाम है अनुपम रे। निरस्त्रीकरण क्या होता है फ्रेंड्स? हथियारों के इस्तेमाल में कमी लाना निरस्त्रीकरण कहलाता है। देखिए अनुपम रे किसका स्थान लेंगे? तो ये पंकज शर्मा की जगह होंगे। पंकज शर्मा की जगह ये जिनेवा में निरस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में भारत का अगला स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त इन्हें किया गया है।
देखिए बात करें अनुपम रे की तो 1994 के बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं और प्रेजेंटली दिल्ली में विदेश मंत्रालय के मुख्यालय में ये संयुक्त सचिव के रूप में कार्य कर रहे हैं। देखिए पंकज शर्मा कहाँ जाएंगे? तो मेक्सिको में भारत के अगले राजदूत बनेंगे पंकज शर्मा जी। चलिए फ्रेंड्स, अगले इंपॉर्टेंट Current Affairs की ओर बढ़ते हैं। बीजिंग में होने वाले विंटर ओलंपिक्स की दो अलग-अलग स्पर्धाओं के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय कौन बन गए? तो इनका क्या नाम है? इनका नाम है आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान किस यूटी से हैं? तो ये जम्मू कश्मीर से हैं और ये एल्पाइन स्कीयर हैं। देखिए एल्पाइन स्कीइंग होता क्या है फ्रेंड्स? तो देखिए एल्पाइन एक ऊंचा जगह होता है किसी भी बर्फीले पहाड़ का, जहां से जो स्कीयर होता है वो ऊपर से नीचे फिसलते हुए आता है। देखिए बात कर ले फ्रेंड्स आरिफ मोहम्मद खान की, तो उन्होंने दो इवेंट में क्वालिफाई किया है। पहला है जॉइंट स्लालोम और दूसरा है स्लालोम। देखिए friends, next important current affair आपके सामने रहा। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण के अनुसार 2021 में भारत में कितने बाघों की मौत हो गई है? तो देखिए 126 बाघों की मौत हो गई है। और ये जानकारी हमें किससे मिलती है? राष्ट्रीय बाघ प्राधिकरण एनटीसीए के द्वारा मिलती है। इन्होंने बताया है कि 126 बाघों की मौत हो गई है। और दोस्तों यह जानकारी कब उजागर हुई है? हाल ही में मध्य प्रदेश में एक बाघ की मौत के कारण इसकी जांच हो रही थी। एमपी के छिंदवाड़ा में एक बाघ मृत पाया गया, उसके बाद जांच में यह पाया गया है कि भारत में 126 बाघों की मौत हो गई है। देखिए आइए मैं आपको बता दूं सबसे पहले नंबर पे कौन सा राज्य है बाघों की मौत पर, तो यह है एमपी, जहां पे 44 बाघों की मौत हुई है। दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है और तीसरे नंबर पे कर्नाटक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा फ्रेंड्स। हाल ही में रेलवे बोर्ड का नया प्रेसिडेंट और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है, इनका क्या नाम है? तो देखिए इनका क्या नाम है फ्रेंड्स, याद रखिएगा विनय कुमार त्रिपाठी नाम है, पूछा जा सकता है। विनय कुमार त्रिपाठी सुनील शर्मा का स्थान लेंगे। वर्तमान में बात करें विनय कुमार त्रिपाठी जी की, तो ये उत्तर पूर्व रेलवे के महाप्रबंधक हैं। वर्तमान में रेल मंत्री कौन है, क्योंकि यहाँ पे रेलवे की बात आ रही है तो याद रखिएगा अश्विनी वैष्णव है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा फ्रेंड्स। हाल ही में भारतीय तटरक्षक के नए महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया, इनका क्या नाम है? तो देखिए इनका नाम है वीरेंद्र सिंह पठानिया। देखिए बात करें वीरेंद्र सिंह पठानिया की, तो भारतीय तटरक्षक के 24वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं। देखिए बात करें फ्रेंड्स तो 4 महीने पहले ही वीरेंद्र सिंह पठानिया तटरक्षक मुख्यालय दिल्ली में अतिरिक्त महानिदेशक के पद पर तैनात हुए थे। Twelfth important weekly current affair आपके सामने रहा। 700 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से पीएम नरेंद्र मोदी ने किस शहर में मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी है? तो देखिए कहां पे रखी है, मेरठ में इसकी आधारशिला रखी है। कब रखी है? 2 जनवरी 2022 को यूपी के मेरठ में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी है। देखिए इसमें कितने खिलाड़ी प्रशिक्षित किए जाएंगे?
तो 1080 खिलाड़ियों को ट्रेनिंग दी जाएगी और उसकी यही क्षमता है। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। केंद्र सरकार जल्द ही किस केंद्र शासित प्रदेश में जिला सुशासन सूचकांक विकसित करने जा रही है? तो देखिए कहाँ पे विकसित करेगी? जम्मू कश्मीर में विकसित करने जा रही है। देखिए जम्मू कश्मीर पहला ऐसा यूटी होगा जो इस प्रकार का ये सूचकांक प्राप्त करेगा। देखिए इसमें होगा क्या, इसमें जो सभी 20 डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पे सुशासन सूचकांक बनाए जाएंगे, जिसका लक्ष्य क्या होगा फ्रेंड्स, वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म करना, प्रशासनिक रिफॉर्म करना इसका मेन उद्देश्य है। देखिए यहाँ पे बात आई है जम्मू कश्मीर की, तो आइए एक बार देख लीजिए, ये जम्मू कश्मीर है और ये लद्दाख यूटी है। इसका कब गठन हुआ था? 31 अक्टूबर 2019 को। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, कौन सा राज्य देश का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बन गया है? इस राज्य का क्या नाम है? देखिए याद रखिएगा, पूछा जा सकता है आपसे, यह राज्य कौन सा है? यह है हिमाचल प्रदेश। तो केंद्र सरकार की उज्ज्वला व प्रदेश सरकार की गृहिणी सुविधा योजना के बदौलत हिमाचल प्रदेश क्या हो गया है? एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बन चुका है। देखिए इससे होगा क्या, यह क्यों चलाया गया था? दोस्तों लकड़ी के चूल्हे जलाते समय होता क्या था, गंभीर बीमारियों से महिलाओं को फ्रीडम प्रदान करने के लिए यह योजना चलाई गई थी केंद्र के द्वारा। उज्ज्वला योजना कब शुरू की गई थी फ्रेंड्स? तो यह 1 मई 2016 को शुरू की गई थी। ठीक है, देखिए बात करें एलपीजी की, तो एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? Liquefied petroleum gas. इसमें दो गैस होती हैं, प्रोपेन और दूसरा क्या होती है, butane. Next important current affair आपके सामने रहा फ्रेंड्स, 3 ट्रिलियन डॉलर वाली मार्केट वैल्यू वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन बन गई है? तो देखिए इस कंपनी का नाम है एप्पल। एप्पल क्या है? एक टेक कंपनी है जिन्होंने बड़ी कंपनियों को पीछे छोड़ दिया है। 3 जनवरी को कंपनी की मार्केट वैल्यू 3 ट्रिलियन डॉलर पहुंच गई, जो अब तक की सबसे हाईएस्ट वैल्यू है। देखिए फ्रेंड्स, न्यूयॉर्क टाइम्स ने बताया है कि एप्पल 2018 में 1 ट्रिलियन डॉलर का आंकड़ा छुआ था, लेकिन अब इसने 3 ट्रिलियन डॉलर का आंकड़ा छू लिया है, जो अपने आप में एक इतिहास है। देखिए एप्पल की बात करें फ्रेंड्स, तो इसकी स्थापना 1976 में हुई थी, स्टीव जॉब्स, स्टीव वोजनियाक और रोनाल्डो वैन के द्वारा। देखिए स्टीव जॉब्स जो है फ्रेंड्स, कैंसर की वजह से इन्होंने 2011 में सीईओ का पद छोड़ दिया था। प्रेजेंट सीईओ कौन है, इनका क्या नाम है? इनका नाम है टिम कुक। दोस्तों नए साल के अवसर पर crazy GkTrick आपके लिए गिफ्ट लाया है, और ये गिफ्ट क्या है फ्रेंड्स? बायोलॉजी का कंप्लीट ऑडियो कोर्स लेक्चर आपको हम फ्री में प्रदान कर रहे हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। लिंक को क्लिक करके आपसे कोड पूछेगा तो आप कोड यूज़ कीजिएगा क्रेजी 2022।
आप जैसे ये कोड लगाएंगे तो आपको फ्री में इसका एक्सेस मिल जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, भारत की पहली स्मार्ट हाई कोर्ट पूरी तरह पेपरलेस अदालत कौन बन गई, इसका क्या नाम है? तो देखिए इसका नाम है केरल हाई कोर्ट। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले चरण में, पहले फेज में चीफ जस्टिस ने छह कोर्ट रूम को स्मार्ट कोर्ट में बदला है। देखिए केरल हाई कोर्ट के वर्तमान चीफ जस्टिस कौन है? इनका नाम है एस मणि कुमार। देखिए फ्रेंड्स, वकीलों को केस के लिए ज़रूरी दस्तावेज ऑनलाइन उपलब्ध कराए जाएंगे। इन अदालतों में होगा क्या, वकीलों को केस की फाइलें उनके सामने लगे कंप्यूटर स्क्रीन पर उपलब्ध कराई जाएंगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा फ्रेंड्स, हाल ही में रक्षा मंत्री ने किस विश्वविद्यालय में Kalpana Chawla centre for research in space and technology का उद्घाटन किया है? तो कहाँ पे किया फ्रेंड्स? चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में किया गया है। भारत के वर्तमान रक्षा मंत्री कौन है? इनका नाम है राजनाथ सिंह। इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। क्यों उद्घाटन किया फ्रेंड्स? इसके पीछे मकसद है और सैटेलाइट डेवलपमेंट करना, ताकि जो छात्र हैं, जो स्टूडेंट हैं, उनको ट्रेनिंग दी जा सके और आने वाली जो चुनौतियां हैं वो उसका सामना कर सकें। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स ये रहा फ्रेंड्स, हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार विजेता, क्या नाम है इनका? डॉक्टर सिंधु ताई सपकाल का तिहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया है। वे किस राज्य से रिलेटेड है? तो देखिए फ्रेंड्स, वे महाराष्ट्र राज्य से रिलेटेड है। देखिए सिंधु ताई जो सपकाल हैं, इनका जन्म 14 नवंबर 1948 को महाराष्ट्र के वर्धा जिले में हुआ था। देखिए सिंधु ताई जो सपकाल जी हैं, इन्हें लोग जो हैं प्यार से क्या बोलते थे? अनाथों की माँ कहते थे। अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर ये रहा फ्रेंड्स, सबसे ज्यादा ओडीएफ गांव में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? देखिए यहाँ पे ओडीएफ का मतलब क्या होता है? ओपन डेफिकेशन फ्री, यानी खुले में शौच मुक्त। तो देखिए सबसे पहले नंबर पर है तेलंगाना। ये जानकारी हमें कैसे मिलती है? स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण टू के जो यहाँ पे उन्होंने सर्वे किया, इसके तहत हमें जानकारी मिलती है। दूसरे नंबर पे तमिलनाडु है और तीसरे नंबर पे कर्नाटक है। देखिए गुजरात में केवल तिरासी गांव जो है वो ओपन डेफिकेशन फ्री है। देखिए फ्रेंड्स, अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, भारत कितने देशों के साथ अभ्यास मिलन 2022 मेगा नौसैनिक युद्ध खेलों की मेजबानी करेगा? तो भारत 46 कंट्री के साथ इसकी मेजबानी करेगा। कब करेगा? 25 फरवरी 2022 में। कहाँ करेगा? विशाखापत्तनम में करेगा। और ये कौन सा संस्करण है? ये ग्यारहवां संस्करण है। कब से शुरू हुआ है? उन्नीस सौ पंचानवे से शुरू हुआ है। याद रखिएगा सारे important points. Twenty first important current affair आपके सामने रहा, अलका मित्तल किस महारत्न कंपनी की पहली महिला प्रमुख बनी है? तो देखिए हाल ही में ये ओ की पहली महिला प्रमुख बनाई गई हैं। दोस्तों बात करें, ओएनजीसी एक महारत्न कंपनी है। मैंने आपको सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स दी थी Daily Current Affairs में, आप उस लेक्चर को जरूर मिस मत कीजिएगा। डेली Daily Current Affairs को आप देखते जाइए और अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए। देखिए अलका मित्तल किनका स्थान लेंगी, तो सुभाष कुमार की ये जगह लेंगी। देखिए दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, भारत में वर्तमान में कितनी महारत्न कंपनी है, तो भारत में वर्तमान में 11 महारत्न कंपनी है। देखिए ओएनजीसी की बात करें तो ये सबसे बड़े तेल और गैस उत्पादक वाली कंपनी है, ठीक है, याद रखिएगा आप। अगला इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके सामने रहा, दक्षिण ध्रुव पर अकेले पहुंचने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बन गई है, इनका क्या नाम है? तो देखिए इनका नाम है प्रीत चंडी। देखिए ये ब्रिटिश मूल की हैं और सिख सेनाधिकारी हैं प्रीत चंडी, जिन्होंने अकेले ही दक्षिण ध्रुव साउथ पोल का सफर पूरा किया है। हाल ही में किसने 2022 के लिए सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति का अध्यक्ष का पद ग्रहण किया है? तो देखिए इनका क्या नाम है फ्रेंड्स, इनका नाम है टी एस तिरुमूर्ति। देखिए आतंकवाद निरोधी समिति की स्थापना कब हुई थी? 2001 में। दोस्तों आपको ज्ञात होगा 2001 में हुआ क्या था, अमेरिका में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर गिरा दिया गया था। उसके बाद आतंकवादी गतिविधियों को खत्म करने के लिए इसकी स्थापना हुई। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा फ्रेंड्स, हाल ही में कौन सा जिला उड़ीसा का पहला बाल विवाह मुक्त जिला बन गया है? तो देखिए इस जिले का नाम है गंजम। दोस्तों ये आंकड़ा जिला प्रशासन ने दिया है और इन्होंने 2020 और 2021 में सभी शादियों की विस्तृत जानकारी इकट्ठा की है और इसमें यह पाया है कि ये जो जिला है ये बाल विवाह मुक्त है। दोस्तों हाल ही में एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपको जान लेनी चाहिए। हाल ही में विवाह की जो मिनिमम एज है 18 वर्ष से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है, 21 वर्ष कर दी गई है। चलिए फ्रेंड्स हम अपने twenty fifth important current affairs की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 102वां देश कौन बन गया है? तो देखिए इस देश का नाम है एंटीगुआ और बारबुडा। तो 101 कंट्री कौन है? हाल ही में अमेरिका भी इसमें शामिल हुआ है। देखिए मैं आपकी जानकारी के लिए बताऊं, एंटीगुआ और बारबुडा ने भारतीय उच्चायुक्त, क्या नाम है इनका, डॉक्टर के जे श्रीनिवास नाम है, इनकी उपस्थिति में, इनकी प्रेजेंस में आईएसए के फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किया है। देखिए फ्रेंड्स आईएसए क्यों गठित किया गया है, तो स्वच्छ ऊर्जा को जनरेट करने के लिए इसका गठन किया गया है। दोस्तों यहाँ पे आईएसए के बारे में मैं आपको इंपॉर्टेंट डिटेल्स दे देता हूँ। इसकी स्थापना 2015 को हुई है। देखिए वर्तमान इसके महानिदेशक कौन है, अजय माथुर है। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में है और इसका मेन फंक्शन क्या है फ्रेंड्स, सोलर एनर्जी का उत्पादन करना और कन्वेंशनल एनर्जी के उपयोग को कम करना है। देखिए फ्रेंड्स ये थे इंपॉर्टेंट Weekly Current Affairs. अब मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाला हूं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। तो पहला क्वेश्चन है, अंग्रेजी का साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? देखिए, आज मैंने 10 क्वेश्चंस रखे हैं क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स मैंने पढ़े जिसमें आप लोगों ने कहा कि 10 क्वेश्चन होने चाहिए, तो आपका जो कमेंट है अप्रूव हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 2, पठन अभियान का शुभारंभ किसने किया है? क्वेश्चन नंबर 3, टीम इंडिया ने कितनी बार अंडर 19 एशिया कप का खिताब अपने नाम किया है? क्वेश्चन नंबर 4, यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? क्वेश्चन नंबर 5, आरिफ मोहम्मद खान किस राज्य से रिलेटेड है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडर 19 एशिया कप का खिताब किस टीम ने अपने नाम किया है? क्वेश्चन नंबर 7, बाघों की संख्या में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पे है? Question number 8, national tiger conservation authority की स्थापना कब हुई? क्वेश्चन नंबर 9, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब की गई? एंड क्वेश्चन नंबर 10, तमिल का साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 किसे प्रदान किया गया है? दोस्तों, इन सभी 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर आपको ईमानदारी से कमेंट बॉक्स पे करना है और देखना है कि आपने कितने सही किए। देखिए, आप इस हैबिट को डेली कीजिए, आपको इसका रिजल्ट धीरे-धीरे दिखने लगेगा। आइए फ्रेंड्स, अब मैं आपको one liner important current affairs का रिवीजन करा देता हूँ, पूरे Weekly Current Affairs का। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश डुअल मोड वाहन चलाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो ये देश है जापान। अटल इनोवेशन रैंकिंग 2021 में किस आईआईटी संस्थान को लगातार तीसरी बार पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो देखिए, यह है आईआईटी मद्रास। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, भारत और किस देश की सरकार ने एक एयर बबल समझौते को अंतिम रूप दिया है? तो सऊदी अरब और भारत ने। हाल ही में इस्पात मंत्रालय के सचिव के रूप में किसने पदभार को ग्रहण किया है? संजय कुमार सिंह ने। हाल ही में किसने तमिलनाडु क्रिकेट संघ के अध्यक्ष पद से अपना इस्तीफा दिया है? तो यह है Rupa Gurunath. Next important one liner current affair रहा, किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को आईसीसी की साल की सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर के रूप में नॉमिनेटेड किया है? तो देखिए इनका क्या नाम है, स्मृति मंधाना। हाल ही में 1 जनवरी 2022 को डीआरडीओ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? इन्होंने सिक्सटी फोर्थ अपना स्थापना दिवस मनाया है। डीआरडीओ की स्थापना 1958 में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में मोहम्मद हाफिज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, उनका संबंध किस देश से है? तो देखिए पाकिस्तान देश से रिलेटेड है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो देखिए सूडान के प्रधानमंत्री हैं। हाल ही में कौन सा देश 10 मिलियन कोविड नाइन्टीन संक्रमण वाला छठवां देश बन गया है? इस देश का नाम है फ्रांस।
आखिरी प्रश्न है, बारबाडोस में भारत के नए उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इनका क्या नाम है? एस बालचंद्रन। दोस्तों ये था Weekly Current Affairs का कंप्लीट रिवीजन। आशा करता हूं कि आपको ये नई इनिशिएटिव भी पसंद आई होगी। आप अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए कमेंट बॉक्स पर। फॉलो कीजिए crazygktrick को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, यूट्यूब, फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम। पहली बार अगर हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आपको डेली अपडेट सबसे पहले मिल सके। Keep liking, keep sharing crazy GkTrick. Thank you friends.